up stf ने डॉक्टर कफील को मुंबई से गिरफ्तार किया है। उन पर Aligarh में सांप्रदायिक भाषण देने का आरोप है। उनके अमित शाह पर अभद्र टिप्पणी करने और सांप्रदायिक भाषण देने के मामले में गिरफ्तारी हुई है। डॉक्टर कफील ने Aligarh में नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ प्रदर्शन के दौरान विवादित बयान दिया था। इसके बाद से Aligarh पुलिस उन्हें तलाश रही थी और फिलहाल वो पुलिस गिरफ्त में।
बीआरडी के सत्तर बच्चों को जो मारा गया है उसमें क्या मुझे क्लीन चिट मिल गई है, उसी के लिए मुझे दोबारा फंसाया जा रहा है। मैं मैं महाराष्ट्र सरकार से निवेदन करूंगा कि मुझे महाराष्ट्र में ही रखा जाए, यूपी में मुझे यूपी पुलिस पर भरोसा नहीं है।
तो साफ तौर पर आप डॉक्टर कफील को सुन रहे थे। उनका ये कहना है कि मुझे महाराष्ट्र सरकार से अपील है कि मुझे महाराष्ट्र में ही रखा जाए, उनकी पुलिस के हाथों में दिया जाए, यूपी पुलिस पर मुझे भरोसा नहीं है। तो आपको बता दें कि विवादित बयान देने के चलते उनकी गिरफ्तारी हुई। लगातार उनकी तलाश में पुलिस जुटी हुई थी। अब फिलहाल वो पुलिस गिरफ्त में है, लेकिन अपना जो डर है वो यहाँ पर जाहिर करते हुए उन्होंने कहा है कि उन्हें महाराष्ट्र सरकार अपने हाथों में ले। तो up stf ने मुंबई से इस गिरफ्तारी को अंजाम दिया, जो अब फिलहाल डॉक्टर कफील पुलिस की गिरफ्त में है। डॉक्टर कफील पर भड़काऊ भाषण देने का आरोप है, जिसके तहत ये गिरफ्तारी। तो CAA के खिलाफ प्रदर्शन के दौरान विवादित बयान उन्होंने दिया था। अमित शाह पर उन्होंने अपशब्द इस्तेमाल किए थे। तो धार्मिक भावनाओं को भड़काने का आरोप भी डॉक्टर कफील पर है। तो 12 दिसंबर को AMU में ये भाषण उन्होंने दिया था, जिसके चलते वो विवादों में घिरे और उनकी तलाश में पुलिस जुटी। तो Aligarh में मामला उनके खिलाफ दर्ज किया गया। तो आईपीसी की धारा एक सौ तिरपन ए के तहत उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई थी। 60 बच्चों की मौत के मामले में पहले भी जेल जा चुका है डॉक्टर कफील और अब एक बार फिर से मुश्किलों में।